हलो एवरीबन स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने योटूब चैनल एक्जाम अकेडिमी पर आज हम अपने इस वीडियो में एक स्टेट से आए हुए सिट का जो एक्जाम है जिसे स्टेट एलिजबिल्टी टेस्ट के नाम से जाना जाता है इसके उपर बात करने वाले हैं जहांकि इस स्टेट से इसका फार्म रेश्टर होना स्टार्ड हो गया है तो वीडियो के मादेम से जानने का प्रियास करेंगे कि यहाँ पर कौन कौन से सब्जेक्ट में स्टेट एलिजबिल्टी टेस्ट के लिए अप्लिकेशन मांगा जा रहा है अप्लिकेशन फीज क्या है और फार्म को फिल अप करने का जो लाश डेट रखा गया है उसे जानने का प्रयास करेंगे तो वीडियो में लाश तक बने रहे हैं और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है चैनल को जरूर से सस्क्राइब कर दे ताकि इस तरीके का इन्फार्मेटिव वीडियो आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलता रहे तो गाईस यहाँ पर हम सबसे पहले देख लेते हैं कि यहाँ पर जो सिट का एक्जाम कराय जा रहा है उसमें कौन कौन से सब्जेक्ट के लिए नटिफिकेशन निकल कर आया हुआ है और साथ हिसाथ जो इसमें एजुकेशनल क्रेटेरिया मांगा गया है पीजी में वो आप लोगों का भी यहाँ पर मिंसन किया हुआ है तो हम यहाँ पर देख सकते हैं Mathematics, Mathematical Science में अप्लिकेशन मांगा जा रहा है Physics में मांगा जा रहा है Chemical Science में अप्लिकेशन आया हुआ है Life Science में Hindi, Gujarati, Sanskrit, History, Sociology Economics, Political Science English, Education Psychology, Library and Information Science Log, Commerce, Management Computer Science and Application Earth Science, Physical Education Philosophy, Home Science Geography, Social Work Environmental Science Forensic Science Hindu Studies Indian Knowledge System Music, Performing Art Dance, Drama, Theater Public Administration and Visual Arts से रिलेटेड यहाँ पर State Elisability Test का जो फाम है वो निकल कर आया हुआ है तो अगर आपने related subject में master degree किया हुआ है तो आप गुजरात State Elisability Test के इस फाम को फिलब कर सकते हैं तो यहाँ पर जो अप्लिकेशन फीस मांगा जा रहा है इस फाम को फिलब करने के लिए 900 रुपए अप्लिकेशन चार्ज जेनरल EWS SE BC Non-Crimalier Candidates के लिए रखा गया है 700 रुपए अप्लिकेशन चार्ज यहाँ पर SEST और थर्ड जेनर के जो कंडिड़ेट है उनके लिए और 100 रुपए PWD या फिर Physical Hand के जो Candidate है उनके लिए रखा गया है तो यहाँ पर जो आप लोगों को Bank Charge देना पड़ेगा वो Online Mode के माध्यम से देना पड़ेगा जिसके लिए आप लोगों को Credit Card, Debit Card या फिर Net Banking के माध्यम का प्रियोग करना पड़ेगा फार्म से रिलेटेड जो Important Dates है उसमें Application Fees का जो Collection Date है Step 1 का वो 21 अगस्त 2023 से 16 सितंबर 2030 तक का डेट रखा गया है Registration Step 2 तक का यहाँ पर जो Date of Examination रखा गया है वो 26 नवंबर 2030 का डेट रखा गया है Duration of Examination यहाँ पर 3 घंटे का आप देख सकते हैं Total 2 पिपर इसमें होने है Paper 1 यहाँ पर जो Timing of Examination है उसमें 2 पिपर आपके होने है First paper जो है 1 hours का रहेगा जिसमें 9.30am से 10.30am तक आपका exam होगा और Second paper का जो exam है वो 2 hours का रहेगा जिसमें जो timing है वो 10.30am से 12.30pm के बीच में कराय जाएगा तो इससे related सभी important interaction आप इसके notification में देख सकते हैं यह notification दो language में दिया गया है जिसमें एक language जो है वो गुजराती है और दूसरा जो है general English language आप लोगों को मिल जाएगा तो आप जिसमें भी comfortable हो उससे language में इस notification को समझ सकते हैं तो guys इस वीडियो में इतना है इस तरीके के informative वीडियो पाने के लिए अब हमारे YouTube चैनल को ज़रूर से subscribe करें अपने दोस्तों तक share करें या फिर हमें आप Facebook पेज पर भी follow कर सकते हैं जिसका link आप लोगों को इसके description box में मिल जाएगा मिलते हैं के नए वीडियो में नए information के साथ तब तक के लिए thank you so much